हाई फ्रेंज वेलकम टू मैं चैनल तो आज हम सेयार करेंगे हमारे घर के अंदर फूल देने वाले दस प्रकार की इंडोर प्लांट्स जो की बिना धूप में चलते हैं तो हमारे लीस्ट में नंबर वान में जो प्लांटे बो है पीस लिली और इनकी साइन्टिफिक नेम है स्पेती फाइला हमारे इंडोर के air को ये purify करता है पीस लिले एक बहुत लोमजिनास की प्लांट भी है बास्तु की सबसे ये प्लांट हमारे घर के negative energy को दूर करता है पीस लिले एक ideal bedroom प्लांट भी है तो हम इस प्लांट को हमारे घर की bedroom में भी रख सकते है ये फूल पाने के लिए हमें इस प्लांट को उइंडो की साइड में रखना चाहिए जहांपे कि इस प्लांट को bright light अच्छे से मिलना चाहिए इनकी साइड में भी ने-ने प्लांट साथ है जिन्हें हम सेपाइट पर काफी सारे प्लांट जो है बना सकते fertilizer में हम इसे NPK की fertilizer यूज कर सकते क्योंकि इस fertilizer में nitrogen, phosphorus और potassium है नहीं तो हम banana की peel की fertilizer भी इस plant में यूज कर सकते इनकी जो price है वो नर्सरी में hundred से उपर इनकी price रहता है next जो plant है वो है एंथुरियम की plant इनकी common name है एंथुरियम, tail flower और flamingo flower इनकी scientific name Anthurium ही है, Anthurium एक बहुत air purifying की plant है, इनकी flowers होर से जिन में एसे ही bloom करता है, ammonia और formaldehyde जिसे chemical को ये remove करता है, fertilizer में हम इस plant को भी NPK की fertilizer यूज़ कर सकते है, medium light area में हमें इस plant को grow करना चाहिए, इनकी जो price है वो nursery में 400 से उपर इनकी price रहता है, काफी सारे different colors में plants available भी रहता है, तो next जो plant है बो ही purple heart की plant, इनकी scientific name है Tradescantia pallida, हम इस plant को indoor आउड़ोर दोनों में ही grow कर सकते ही, इस plant की color के development के लिए और blooming के लिए हमें इस plant को bright indirect light area में grow करना चाहिए, fertilizer में हम इस NPK की fertilizer भी यूज़ कर सकते है, इनकी जो price है वो nursery में 40-50 रुपे में ये available रहता है, hanging basket में ये plant बहुत एक खुश्रोत लगता है, तो हम इस plant को hanging में लगा सकते है, cutting से भी ये plant बहुत आइसाने से grow हो सकता है, तो next जो plant है बो ही उट सोरल की plant और इनकी scientific की नाम है उप्जालिस, येक बॉल्ब से grow होने वाला plant है, बॉल्ब की side में ने ने बॉल्ब आते हैं, जिन्हे side करके हम काफी सरे plants जो ही बना सकते हैं, इनकी जो price nursery में 150 से लेके 200 तो क्रेंज में रहता है, इनकी जो flower से बो पाने के लिए हमें इस plant को bright light area में रखना चाहिए, पानी इस plant को उपर की soil dry होने से हमें देना चाहिए, ज्यादा पानी देने से इनकी जो bulb से पो खराप होने लगता है, और fertilizer में हमें इस plant को NPK की fertilizer भी यूज कर सकते हैं, तो next जो plant वो है ग्लोकसिनिया की plant, इनकी scientific name है सिनिंजिया स्पेसियोसा, इस plant को हम अच्छी blooming के लिए bright light area और window की side में रखके हमें इस plant को grow करना चाहिए, fertilizer में हमें इस NPK की fertilizer भी यूज कर सकते, इनकी flower सी काफी सरी varieties होते, जो कि घर की अंदर बहुत ही खुपस्रत लगता है, इनकी जो प्राइस है वो नर्सरी में 150 से लेके 200 या फिर 300 तक रेंज में रहता है, तो नेक्स्ट चो प्लांट है वो ही कलेंचो, इनकी scientific नाम ही कलेंचो ब्लोसी फिल दियाना, एक natural air-puffer plant है, हम इस plant में NPK की fertilizer भी यूज कर सकते, ब्राइट indirect light area में हम इस plant को ग्रोव करना चाहिए अच्छी blooming के लिए, उइंटर में बहुत ही अच्छी से इसमें blooming होते ही और समर में भी कुछ दिनों तक ये रहता है, 50 रुपे से लेके 200-300 तक रेंज में इनकी प्राइस रहता है, ग्रोव व्याग में इनकी जो प्राइस बहुत कॉम प्राइस में ये मिलता है, और पॉठ में ये जादा प्राइस रहता है, कौट् ्ण से भी ये जो पलांट से बहुत यासने से ग्रोव हो जाते हैं, तो नेक्स जो पलांट है बो है बेगोनिया, इनकी साइन्टिपिक नेम ही बेगोने सिया बेगोन यह एक बहुत खुबसुरत इंडोर प्लांट है और काफी सारे भरायटी में यह मिलता है साई नर्स्री में इनकी जो पॉटिंग मिक्स हमें वेल्डेन बनाना चाहिए अच्छी ग्रोइंग के लिए फ्लावरिंग के लिए हमें इसे ब्राइट लाइड एरिया में ऐसे ही रखना चाहिए फॉटिलाइजर में हम इस एन पीके की फॉटिलाइजर भी यूज कर सकते है 150 से लेके 200 तक इनकी प्राइस रहता है इनकी कुछ भरायटी सिर्फ समर में ग्रोव करता है और कुछ भरायटी पूरा साल एसे ही ग्रोव करता है तो नेश्ट जो प्लाइट वो है और्चिड इनकी साइन्टिफिक नेम है और्चिड सिया और्चिड एक बहुत ही खुबस्रत इंडोर प्लाइट है एर कॉलिटी को इंप्रोव करता है और कार्बॉन डाइट सेट को आपजर्ब करके ओक्सिजन को ये रिलिस करता है इनकी लीव्स को दो-तिन दिन में ऐसे ही हमें मिस्टिंग करना चाहिए पर इनकी जो फ्लावार से इनकी फ्लावार के उपर हमें मिश्टिंग नहीं करना चाहिए हम इस प्लाइट में ओही एंपी के फटलैजर यूज कर सकते इनकी कुछ भराइटी 100 या फिर 150 की रेंज में मिलता है और कुछ भराइटी वो बहुत एरेयर भराइटेज की होते जो कि 400 के उपर इनकी प्राइस रेता है ब्राइट लाइट एरिया में हम इस प्लाइट को ग्रो करना चाहिए इनकी अच्छी ग्रोईंग के लिए इनकी जो प्लाइटे बहुत या आसनी से ग्रोई हो जाते है इनकी orange, pink, blue और yellow color की flowers रहता है Natural और artificial दोनों condition में ये जो plant है ग्रोव हो सकता है Blooming के लिए हमें इस plant को bright light एरिया में रखना चाहिए Indoor में लगानें के लिए जो आख्री वराइटी है बो है Christmas की आक्टोस की plant इनकी scientific name है slum burgera हम इस plant को भी indoor में ग्रोव कर सकते हैं और window की side में bright light वाले area में हम इस plant को ग्रोव कर सकते हैं राद को ये plant oxygen release करता है 9 बोर्चे लेके जानवारत oxygen में इसमें अच्छी flowering होती है इनकी जो price है वो nursery में 250 से लेके 300 तो ग्रेंज में रहता है depend करता है कि इनकी plant की size के उपर इनकी भी काफी सारे different color की flowers में भी side energy में मिलता है तो आज मैंने जितना ही plants CR किया है इन सब को छोड़ कि और भी काफी सरे plants है जिने हम indoor में लगा सकते और उन plant में ऐसे ही flowering होती है इस टाइब की वीडियोज देखने के लिए मेरे जिलने को subscribe कर लेजे और वीडियोज देखने के लिए आप सभी के बहुत बहुत thanks thanks for watching